हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है मैक्रो सॉप्ट एस्टोर एरर एसकोरिंग लैसेंस इस तरह का आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्स करने चलिए शुरू करते हैं आपको क्या करना यहां पर सर्च पर किलिक करते हैं किलिक करते हैं इस तरह से विंडू ओपन हो जाएगा अब आपको यहां पर कुछ सकेंड वेट करना है कुछ सकंद वेट करते हैं, अटोमेटिक यह रिसेट हो जाएगा, और यहाँ पर आप देखेंगे, यह Microsoft Store ओपन हो जाएगा, आप देखेंगे, यह प्रोपर तरीका से ओपन हो चुका है, इसके बाद आप आप इसको अपनी हिसाब से यूज कर सकते हैं, आपको कहा किना, Start प क्लिक करके, System tab अपको select करने के बाद आपके case में भी इस तरह से यहाँ पर बहुत सारा option दिख जाएगा, अब आपको क्या करना, यहाँ पर score दौन करने है, score दौन करते हैं, यहाँ पर आपको दिखेंगा, इसके आगे आपको दिखेंगे तो यहाँ पर डिखेंगे, तो य यहां पर run पे click कर देने, click करते हैं इस तरह से problem को detect करना शुरू कर देगा और automatic detect करके उसको fix कर देगा इसके बाद यह window आएगा ता आपको क्या के नहीं, यहां पर next पे click कर देने इसके बाद यहाँ पे आपको जो भी problem दिखेगा यहाँ पे उसको टुरॉल सुट कर देगा उसको अटोमेटेक फिक्स कर देगा अब आपको क्या करना यहाँ पे close पे खिलिक कर देने इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पे left side में app दिख जाएगा इसके उपर आपको क्लिक कर दê na United क्लिक करते हैं इस तरह से window open हो जाएगा अब आपको यहाँ पर फ़र्स्ट ऑप्चन दिखे जाएगा क्लिक करने के बाद यहाँ पर टैप कर दें Storage, Storage टैप करते हैं यहाँ पर आपको दिखे जाएगा macrosoft storage इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे three dot लिखा होगा ता आपको क्याद करने यहाँ पे three dot के उपर आपको क्लिक कर देने इसके बाद यहाँ पे आपको को यह option आ जाएगा आपको यहाँ पैट Amazon दिख जाएगा इसके उपर आपको मतलब यह रिपियर हो चुका है। अब आपको है करने यहँ पर एपको क्या करने के लिए इसके ऊपर आपको किलिक करदेने के लिए किलिक करते हैं, क्लिक करते हैं, इस तरह से रिंट होना सुरू हो जाएगा। Reset Complete होने के बाद यहाँ पे भी यह Tigma का लग जाएगा इसका मतलब यह Reset हो चुक है अब आपको क्या करना है इस Window को यहाँ से Close करदेने Close करने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे आपको Search पे Click करदेने Click करते हैं इस तरह से Window Open हो जाएगा यदि आपको case में भी इस तरह से window open होता है तो आपको क्या करना यहाँ पर yes पर click कर देना है yes पर click करते हैं इस तरह से command prompt open हो जाएगा अब आपको क्या करना यहाँ पर tap कर देना है sfc इस तरह से tap कीज़ेगा इसके बाद आपको space देना है इसके बाद backslash, इसके बाद scan now इस तरह से tap कर लिजएगा बाकि ये command आपको description में भी डाल दूँगा या तो आप description में जाके इस command को copy कर लिजएगा यहाँ पे आके paste कर लिजएगा तो भी इस तरह से ये command यहाँ पे आजएगा इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पे आपको enter कर देना है इंटर करते हैं ये command रन हो जाएगा क्या पे आपको हुआ इस मु невाट झाल यहाँ आपको मुआ यहाँन यहाँ झाल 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 100% complete होने के बाद यहाँ पे आके एक कमान रुक जाएगा अब आपको क्या करने है इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देने है क्लोज करने के बाद आपको क्या करने है सिस्टम को रिये स्टार्ट कर लेने है आपको सिस्टम को जरूर रिये स्टार्ट कर लेने है रिये स्टार्ट होने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका जो भी प्रॉलम था वो सॉल्व हो गया होगा और प्लीज गया चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू